दोस्तों, Pakistan के बेड़े के अगर फाइटर एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो यहाँ पे J seven Mirage three Mirage five J F seventeen F sixteen और जे टेन सी ई जैसे एयरक्राफ्ट है। इनमें एफ सेवन मिराज फाइव और मिराज थ्री असल में पचास साल से भी अधिक पुराने एयरक्राफ्ट है। तो वहीं पे F-16 का हालत भी कुछ बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि अमेरिका के तरफ से इन एयरक्राफ्टों को भी मॉडर्नाइज करने को रोक दिया गया। हालांकि इसके बाद बचता है JF-17 aircraft और जे टेन सी ई, जिनमें से जे टेन सी ई हाल ही में ही Pakistan की तरफ से खरीदा गया और लिमिटेड संख्या में पाकिस्तानी एयरफोर्स में है। मतलब पाकिस्तानी एयरफोर्स का फिलहाल एकमात्र भरोसा है JF-17 thunder मतलब जंग फाइटर। पर दोस्तों वहीं पे ही बताया जा रहा है कि ये एयरक्राफ्ट केवल मात्र चाइना के दोयम दर्जे के टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के वजह से ही मुश्किल में नहीं है, बल्कि यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के कारण भी ये जो एयरक्राफ्ट है ये एक तरीके से वर्चुअली ग्राउंडेड हो चुका है, जिस कारण पाकिस्तानी एयरफोर्स के बेड़े में लगभग ना के बराबर मॉडर्न फाइटर एयरक्राफ्ट है और जो है भी वो भी किसी काम का नहीं है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि यूक्रेन और रशिया की लड़ाई किस तरीके से पाकिस्तानी एयरफोर्स के JF-17 जैसे एयरक्राफ्टों को वर्चुअली ग्राउंडेड कर दिया है और ये क्यों पाकिस्तानी एयरफोर्स के लिए अब तक के सबसे बड़े क्राइसिस के समय है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों 26 फरवरी 2019 के दिन Indian Air Force के द्वारा पुलवामा के हमले में शामिल आतंकियों के कैंपों को सक्सेसफुली तबाह करने के एक दिन के बाद Pakistan के द्वारा भारत के खिलाफ पीर पंजाल रेंज में एक स्ट्राइक को अंजाम देने का प्रयास किया गया था। दोस्तों इस स्ट्राइक में Pakistan के तरफ से फ्रंटलाइन एयरक्राफ्ट के रूप में अमेरिकी F-16 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया गया था। हालांकि दोस्तों इन एयरक्राफ्टों के पीछे Pakistan के बेड़े के Chinese JF-17 thunder मतलब जंग फाइटर एयरक्राफ्ट भी था। दोस्तों इस घटना में जहां पे भारतीय वायुसेना के एक MiG-21 एयरक्राफ्ट क्रैश हुआ था, तो वहीं पे क्रैश से पहले इस एयरक्राफ्ट के द्वारा Pakistan के एक F-16 एयरक्राफ्ट को भी मार गिराया गया। हालांकि दोस्तों घटना के बाद भारत की तरफ से जो एविडेंस प्रेजेंट किया गया उससे एक तरीके से ये साफ हो गया कि स्ट्राइक में Pakistan की तरफ से F-16 एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया गया था और जो जंग फाइटर था वो असल में F-16 एयरक्राफ्टों के कवर में काफी पीछे था और लड़ाई में शामिल होने का किसी भी तरीके का कोई जोखिम नहीं लिया। पर दोस्तों तीन साल गुजरने के बाद अब पाकिस्तानी वायुसेना के ये जो F-16 एयरक्राफ्ट है ये भी एक तरीके से ग्राउंडेड होकर पड़ा हुआ है, क्योंकि जब से ये साबित हुआ कि Pakistan के द्वारा F-16 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल भारतीय वायुसेना के खिलाफ किया गया, तब से अमेरिका के तरफ से नाराजगी जताते हुए Pakistan के इन एयरक्राफ्टों को मॉडर्नाइज करने से भी मना किया गया। और दूसरी तरफ आपके जानकारी के लिए बता दूं कि साल 2016 में Pakistan के द्वारा अमेरिका से आठ F-16 एयरक्राफ्टों को भी खरीदने का इरादा बनाया गया था, जिसे भी अमेरिका के द्वारा ठुकरा दिया गया था। हालांकि दोस्तों Pakistan के तरफ से सेकेंड लाइन एयरक्राफ्ट के रूप में या फिर कहे तो खाली शो ऑफ करने के लिए जो JF-17 एयरक्राफ्ट को इस्तेमाल किया गया था वो भी अब दयनीय सिचुएशन में है। बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले आर डी इंजन जो है, जो कि असल में रशियन मेड इंजन है, वो एक तरीके से रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के कारण काफी मुश्किल में है, क्योंकि इन इंजनों के स्पेयर पार्ट्स का सप्लाई बंद हो चुका है। हालाँकि दोस्तों अगर देखा जाए तो Pakistan के ये JF-17 एयरक्राफ्टों में कई तरीके के खामियाँ हैं, लेकिन सबसे बड़ा खामियाँ इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन, इंजन के सप्लाईज और इंजन के स्पेयर पार्ट्स है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि Pakistan के तरफ से इन एयरक्राफ्टों के इंजनों के ये मुश्किलें को देखते हुए एक तरीके से चाइना को बाईपास करते हुए डायरेक्टली रशिया के साथ भी बातचीत किया गया था ताकि एयरक्राफ्टों के इंजनों को डायरेक्टली रशिया से हासिल किया जा सके। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि एक तरीके से रशिया Pakistan को इंजन सप्लाई करने को लेकर राजी भी हो गया था और Pakistan के JF-17 एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस के लिए भी Pakistan को मदद करने के लिए राजी हुआ था। हालाँकि दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अमेरिका की तरफ से साल 2018 में रोसाबोरोन एक्सपोर्ट के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया, जिस कारण रोसाबोरोन एक्सपोर्ट किसी भी तरीके के एक्सपोर्ट में अमेरिकी डॉलर का इस्तेमाल नहीं कर सकता। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि रशिया के रोसाबोरोन एक्सपोर्ट ही एक ऐसा संस्था है जो अन्य देशों को हथियार का सप्लाई करता है और वही Pakistan को RD 93 इंजनों के साथ साथ इंजनों के मेंटेनेंस और एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस के लिए स्पेयर पार्ट सप्लाई करने वाला था। पर दोनों देशों के बीच में डॉलर को लेके डील नहीं किया जा सकता है, जिस कारण एक तरीके से ये जो इंजन या फिर मेंटेनेंस को लेके स्पेयर पार्ट्स के सप्लाई का इरादा बनाया गया था वो भी ध्वस्त हो गया। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि कुछ मामलों में रशिया Pakistan को हथियारों को सप्लाई करने को लेकर राजी तो हुआ था, लेकिन दोनों देशों के बीच में बायलैटरल ट्रेड ना के बराबर होने के कारण डायरेक्टली बिना डॉलर के थ्रू रशिया Pakistan को हथियार को सप्लाई भी नहीं कर पा रहा था। इसी वजह से एक तरीके से माध्यम के रूप में रशिया की तरफ से चाइना का भी इस्तेमाल किया गया और चाइना के थ्रू ही रशियन इंजन फिलहाल Pakistan जा रहा है। हालाँकि दोस्तों चाइना और रशिया के बीच में बायलैटरल ट्रेड काफी अधिक होने के कारण एक तरीके से अगर चाइना को रशिया इंजन या स्पेयर पार्ट सप्लाई करता भी है तब भी किसी तरीके का मुश्किल नहीं आता है। वहीं पे दोस्तों जब से यूक्रेन और रशिया का ये लड़ाई शुरू हुआ है तब से ये और मुश्किल हो गया है, क्योंकि एक तरफ जहाँ पे रशिया के अंदर ही स्पेयर पार्ट्स और मेंटेनेंस इक्विपमेंटों का अभाव है तो वहीं पे किसी एक तीसरे देश के लिए रशिया चाइना को ये हथियार सप्लाई करेगा और उसके बाद चाइना के थ्रू Pakistan तक आएगा। ये फिलहाल रशिया की तरफ से आगे बढ़ाना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जब से रशिया और यूक्रेन का लड़ाई शुरू हुआ है तब से RD 93 इंजनों के ना सप्लाईज सही ढंग से हो पा रहा है और ना ही एयरक्राफ्टों के स्पेयर पार्ट्स को लेके जो सप्लाई होना है वो सही ढंग से हो पा रहा है। ऊपर से दोस्तों Pakistan के इकोनॉमिकल सिचुएशन इतना बदतर हो चुका है कि वो महँगे दाम पे अन्य सोर्सेस के थ्रू भी इक्विपमेंटों को हासिल नहीं कर पा रहा है। और जबकि दूसरे तरफ अगर देखा जाए तो रशिया भी भारत के कॉस्ट पे डायरेक्टली Pakistan को किसी तरीके के इस तरीके का हथियार देने के लिए उतना हद तक तैयार नहीं है जिससे भारत और रशिया के बीच में किसी तरीके का कोई दरार आए। दोस्तों फिलहाल JF-17 एयरक्राफ्टों का जो सिचुएशन Pakistan के अंदर बना हुआ है वो काफी दयनीय है। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि पहले भी कई बार खबर आ चुका है कि एयरक्राफ्टों के अंदर कुछ खामियाँ, खास करके एयरक्राफ्ट के एयरफ्रेम के दरारों के वजह से Pakistan के द्वारा अपने एक बेसिस के करीबन आधा से भी अधिक एयरक्राफ्ट को ग्राउंडेड करना पड़ा है। दोस्तों बेसिकली JF-17 aircraft को Pakistan के तरफ से Pakistan और चाइना के ज्वाइंट वेंचर में बनाए गए low cost single engine light weight all weather aircraft कहा जाता है। पर अगर एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट को देखा जाए तो चाइना के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को Pakistan जुड़ने से पहले ही एफ सी के नाम से डेवलप किया गया था और पाकिस्तान इसमें जुड़ने के बाद इन एयरक्राफ्टों को पाकिस्तान में चाइना के मदद से प्रोड्यूस किया जाता है। हालाँकि दोस्तों, एयरक्राफ्ट को जिस रोल के लिए पाकिस्तान के तरफ़ से खरीदा गया था, उस रोल में एयरक्राफ्टों को निभाना पाकिस्तान के लिए मुश्किल बन रहा है। पर्टिकुलरली इसके पीछे मेन कारण है रशिया के आर डी इंजन और चाइना के तरफ़ से इसमें इस्तेमाल किए जाने वाले द्वयम दर्जे के इक्विपमेंट और एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में कॉस्ट कटिंग। दोस्तों, इसमें इस्तेमाल होने वाले इंजन और इंजन में आने वाले खामियों को देखते हुए फ़िलहाल JF-17 Pakistan का एक तरीके का सरदर्द ही बना हुआ है। दोस्तों, जब पाकिस्तान की तरफ़ से JF-17 एयरक्राफ्टों को चाइना से हासिल करने का इरादा बनाया गया था, तब पाकिस्तान के जो मिलिट्री लीडरशिप था, उनका सोच था कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये भारत के सुखोई थर्टी एम और मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों को टक्कर देगा। पर पाकिस्तान के बेड़े में आने के बाद और पाकिस्तान के द्वारा कुछ साल इस्तेमाल करने के बाद उन्हें यह समझ आ चुका है कि ये सुखोई थर्टी एम या मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों को टक्कर देना तो दूर का बात, भारत के MiG-21 जैसे एयरक्राफ्टों के भी टक्कर का नहीं है। साल 2009 में पाकिस्तान के बेड़े में इन एयरक्राफ्टों को पहली बार शामिल किया गया और दोस्तों अब तक पाकिस्तान सौ से भी अधिक ऐसे एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल कर चुका है। लेकिन आपको जान के हैरानी होगा कि एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने के बाद इन एयरक्राफ्टों के क्रैश का भी एक रिकॉर्ड बना है। अब तक के ऑफिशियल रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के बेड़े के चार JF-17 aircraft इन कुछ ही सालों के अंदर क्रैश हो चुका है, जिनमें पहला एयरक्राफ्ट साल 2011 में, दूसरा साल 2016 में, तीसरा साल 2020 में और चौथा हाल ही में ही मतलब अगस्त साल 2021 में क्रैश हुआ है। वहीं पे दोस्तों कुछ अनऑफिशियल सोर्सेस का यह भी कहना है कि ये क्रैश की संख्या इससे भी अधिक है और इतना ही केवल मात्र पाकिस्तान के तरफ़ से खुलासा किया गया है। हालाँकि दोस्तों इसके अलावा JF-17 aircraft के जो आर डी इंजन है, इसे लेके और भी कई तरीके का रिपोर्ट है और हाल ही में रिपोर्ट ये भी आया था कि पाकिस्तान केवल मात्र आर डी इंजनों के स्पेयर पार्ट्स के सप्लाई को लेके ही परेशान नहीं है, बल्कि इन इंजनों को जो JF-17 एयरक्राफ्टों में इंस्टॉल किया गया है, वहाँ पे गाइड वेंस में भी दरारें है। हालाँकि इसके अलावा इंजनों के एग्जॉस्ट नोजल के साथ साथ फ्लेम स्टेबलाइजर में भी दरारें हैं और एक तरीके से इस कारण पाकिस्तानी एयरफोर्स परेशान भी है। हालाँकि इसके अलावा इंजनों को रिप्लेस करने को लेकर भी पाकिस्तानी एयरफोर्स काफ़ी अधिक स्ट्रगल कर रहा है, क्योंकि इंजनों को खरीदते समय जिस तरीके के समझौते किया गया था, उस समझौते से फ़िलहाल पाकिस्तान बंधा हुआ है और इन इंजनों को एकमात्र पाकिस्तान चाइना के थ्रू ही इंपोर्ट कर सकता है। मतलब चाहते हुए भी अगर पाकिस्तान रशिया के थ्रू इंपोर्ट करना चाहेगा तब भी इसमें मुश्किलें आएगा, क्योंकि समझौते के तहत इससे चाइना नाराज़ हो सकता है, क्योंकि समझौते में चाइना के थ्रू ही इंपोर्ट करना है। हालाँकि दोस्तों बताया जा रहा है कि पाकिस्तान जो समझौता चाइना के साथ किया है, उसके तहत एयरक्राफ्टों के आवश्यक स्पेयर पार्ट्स और मेंटेनेंस इक्विपमेंट केवल मात्र चाइना के China national aero technology export import corporation के तरफ़ से ही किया जाना है। आपके जानकारी के लिए दोस्तों यहाँ पे बता दूँ कि हाल फ़िलहाल के कुछ खबरों में यह भी दावा किया गया था कि पाकिस्तान के द्वारा इन इंजनों के जगह में यहाँ पे अन्य इंजनों के इस्तेमाल का भी इरादा बनाया गया था और पाकिस्तान बेसिकली चाहता था कि यहाँ पे चाइनीज़ इंजनों का इस्तेमाल हो, पर उसमें भी पाकिस्तान को इतना कोई सफलता नहीं मिला है क्योंकि इस तरीके से डायरेक्टली इन इंजनों को रिप्लेस करना इतना आसान नहीं है और इंजनों को तभी रिप्लेस किया जा सकता है जब एयरफ्रेम में बदलाव किया जाए, क्योंकि चाइना की तरफ़ से डेवलप किया हुआ इंजन और रशियन इंजनों में काफ़ी अधिक अंतर है और दोनों इंजनों के आकार भी समान नहीं है।
हालांकि अगर देखा जाए तो चाइना के इंजन भी इतना कारीगर इंजन नहीं है और अगर होता तो चाइना की तरफ से इन इंजनों का इस्तेमाल बड़े मात्रा में अब तक अपने एयरक्राफ्टों में किया गया होता। चाइना भी अपने द्वारा डेवलप किया हुआ इंजनों का हाल ही में ही अपने एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल शुरू किया है और चाइना की तरफ से भी कुछ लिमिटेड संख्या में ही इंजनों का इस्तेमाल अपने एयरक्राफ्टों में किया जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ चाइना भी इंजनों के मामले में संपूर्ण रूप से रशिया के ऊपर निर्भरशील है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।